नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे सीसीटीवी DVR से कैसे Data Recovery किया जाता है। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम लोग जो हार्ड ड्राइव, एसएसडी या पेन ड्राइव Data Recovery करते हैं, पेन ड्राइव से, हार्ड ड्राइव से या एसएसडी से, जो कि हम लोगों का डिलीटेड डेटा होता है, जो हम लोग इजीली रिकवरी कर पाते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर से। लेकिन DVR का जो डेटा है इस सिचुएशन में थोड़ा सा अलग है, क्योंकि पुराना डेटा के ऊपर नया डेटा जो है ओवरराइट हो जाता है। तो हम लोगों का जो DVR डेटा है वो डिलीट होता नहीं है, ओवरराइट हो जाता है। तो overwrite data आप कैसे रिकवरी कर सकते हो, वही हम इस वीडियो में पूरा नॉलेज आपको लाइव प्रूफ करके देंगे। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे मेरा डेस्कटॉप सीपीयू के अंदर एक DVR लगा हुआ है। देखिए मैंने हार्ड ड्राइव को खोला नहीं है, डायरेक्टली यहाँ से सीपीयू के साथ कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे देखिए डेटा केबल और पावर केबल की मदद से हार्ड ड्राइव भी कनेक्टेड है सीपीयू से। और दोस्तों आप अगर मेरा डेस्कटॉप सीपीयू में देखोगे तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, आप अगर माई कंप्यूटर में जाओगे तो देखिए यहाँ पे मेरा जो डेस्कटॉप सीपीयू का हार्ड ड्राइव है 500 जीबी का, वही वाला शो कर रहा है, मतलब सी ड्राइव और डी ड्राइव। देखिए यहाँ पे जो DVR का हार्ड ड्राइव है वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, क्योंकि दोस्तों ये सर्वेलियंस हार्ड ड्राइव है और यहाँ पे आपको शो नहीं करेगा। तो दोस्तों आपको कहाँ से मिलेगा ये वाला हार्ड ड्राइव देखने को, तो आपको माई कंप्यूटर के ऊपर मैनेज में क्लिक करना है। पहले आपको इंश्योर होना है कि आपका जो DVR hard drive है वो यहाँ पे शो कर रहा है कि नहीं। नॉर्मली माई कंप्यूटर में आपको शो नहीं करेगा, आप अगर डिस्क मैनेजमेंट में जाओगे तो यहाँ पे आपको इजीली शो कर देगा। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्क जीरो जो है वो मेरा डेस्कटॉप सीपीयू में 500 जीबी हार्ड ड्राइव लगा हुआ है और डिस्क वन का देखिए टू टीबी का हार्ड ड्राइव यहाँ पे अनलोकेटेड मतलब दिखा रहा है, जो कि ऑनलाइन है। तो दोस्तों अभी हम लोगों को क्या करना है, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने जो सॉफ्टवेयर चूज़ किया है स्टेलर Data Recovery प्रोफेशनल, जो कि बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है। मैंने बहुत सारा Data Recovery किया है इस सॉफ्टवेयर की मदद से। तो अभी हम लोगों को देखना है कि DVR का जो डेटा है, overwrite data, वो यहाँ पे रिकवरी कर पाता है कि नहीं। तो दोस्तों आपने YouTube में देखा होगा कि बहुत सारा वीडियो आपको मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पे आपको सिर्फ नॉलेज ही देगा। लेकिन आप अगर ओरिजिनली Data Recovery करना चाहते हो तो देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे प्रोसेस चालू कर दिया है और यहाँ पे देखिए 58% जो है यहाँ पे कंप्लीट भी हो चुका है।
तो इस सॉफ्टवेयर का जो आ, मतलब फंडा है, देखिए यहाँ पे फेज़ वन चल रहा है। तो phase one, phase two, phase three होने के बाद आपके पास Data Recovery होके आ जाएगा। और यहाँ पे बाएं तरफ देखिए, यहाँ पे लॉस्ट ड्राइव वन जो कि आर्काइव में आपको दिख रहा है, फोटोज़ भी है, और यहाँ पे एप्लीकेशन आपको दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए जो हम लोगों को चाहिए कि वीडियो, तो देखिए यहाँ पे ऑलरेडी ट्वेंटी वीडियो यहाँ पे स्कैन हो चुका है और रिकवरी के लिए मतलब रेडी है। और यहाँ पे ऑडियो डॉक्यूमेंट भी आपको मिल रहा है। तो दोस्तों हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को मतलब पूरा स्कैनिंग कंप्लीट करना है। पहले स्कैनिंग कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पे जो वीडियो का जो फोल्डर हम लोगों को दिख रहा है उस फोल्डर में जाना है और जो भी डेट का हम लोगों को वीडियो चाहिए उस वीडियो को सिंपली रिकवरी करना है। तो यहाँ पे पूरा प्रोसेस हम दिखा नहीं सकते, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे टाइम लेफ्ट जो दिखा रहा है अभी भी नाइन आवर्स दिखा रहा है। नाइन आवर्स के बाद ये वाला कंप्लीट होगा। तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए कि overwrite डेटा कैसे रिकवरी किया जाता है, कि नॉर्मल हार्ड ड्राइव एसएसडी और पेन ड्राइव से आप जो डिलीटेड Data Recovery कर रहे हो वो प्रोसेस अलग है और इसका जो प्रोसेस है ये प्रोसेस अलग है, क्योंकि यहाँ पे जो डेटा है वो ओवरराइट हो, हो जाता है, मतलब पुराना डेटा के ऊपर नया डेटा ओवरराइट हो जाता है। तो ओवरराइट प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम तो लगता है, क्योंकि डीप स्कैन में आप अगर यहाँ पे सेट कर दोगे तो आ, मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स भी लग सकता है आपके साइज के हिसाब से, मतलब हार्ड ड्राइव साइज के हिसाब से आपको यहाँ पे टाइम लग जाएगा। और हो जाने के बाद सिंपली आप इसको देख के रिकवरी कर सकते हो। तो दोस्तों ये वाला जो सॉफ्टवेयर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। स्टेलर Data Recovery प्रोफेशनल जो सॉफ्टवेयर है, मैंने इस सॉफ्टवेयर की मदद से बहुत Data Recovery किया है। तो अभी ये वाला मेरा फर्स्ट टाइम है जो DVR से मैं Data Recovery करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आगे जाके पता चलेगा कि Data Recovery होता है कि नहीं। मतलब मैंने यूट्यूब में तो आ, देखा नहीं है कि लाइव प्रूफ किसी ने करके दिखाया, सब जो, जो है नॉलेज ही दे रहा है। तो मैं यहाँ पे ट्राई कर रहा हूँ। तो आपको भी अगर जानना है कि Data Recovery हुआ कि नहीं, तो आप कमेंट सेक्शन में आपका क्वेश्चन डाल सकते हो। तो मैं कोशिश करूँगा, कमेंट अगर आएगा तो उसके ऊपर मैं आंसर देने की कोशिश करूँगा कि Data Recovery हुआ कि नहीं। आफ्टर ट्वेंटी फोर आवर्स मतलब मुझे मालूम चलेगा कि Data Recovery होगा कि नहीं। तो मेरा जो आ, एजम्पशन है दोस्तों, यहाँ पे देखिए वीडियो जो है, वीडियो ऑलरेडी यहाँ पे शो कर रहा है, तो मेरे हिसाब से Data Recovery हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही आप कीजिए। और आ, मेरे हिसाब से मेरा सजेशन तो ये है, स्टेलर Data Recovery जो कि है आपको फ्री में मिल जाएगा, मतलब फ्री में आप डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। और आपका जो हार्ड ड्राइव, एसएसडी या पेन ड्राइव जो भी है वो पहले आप मतलब आ, लगा के एक बार स्कैनिंग कर लीजिए। आपका फोल्डर अगर यहाँ पे शो करता है तभी जाके आप बाय कीजिएगा। और इसका प्राइस ज़्यादा नहीं है, मतलब बहुत ही कम खर्चा में आपका Data Recovery हो जाएगा। तो मेरा सजेशन यही है कि आप पहले डाउनलोड कीजिए, डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कीजिए आपके डेस्कटॉप में या लैपटॉप में। उसके बाद मतलब आपका जो भी डेटा लॉस्ट हो, हो गया है, जो भी है, मतलब हार्ड ड्राइव हो सकता है, पेन ड्राइव हो सकता है, एसएसडी हो सकता है, वो अटैच करके पहले स्कैनिंग कर लीजिए। स्कैनिंग करने के बाद बाएं तरफ आपको अगर आ, वो वाला फोल्डर मतलब शो कर रहा है तभी जाके आप इसको बाय कीजिए। तो मैंने भी किया था फर्स्ट टाइम जब मैंने रिकवरी करने की कोशिश कर रहा था, तो मैंने पहले परचेस नहीं किया था, मैंने आ, पहले डाउनलोड करके आ, इसको देखा था कि मेरा जो फोल्डर वगैरह है वो शो कर रहा है कि नहीं। तो शो करने के बाद ही मैंने जाके परचेस किया था। तो ऐसे ही आप कीजिएगा, कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट सेक्शन में डालिए क्या दिक्कत आ रहा है, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों का हेल्प करने का, और हो सके तो इसके ऊपर और एक वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर एक लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और चैनल पे अगर नहीं हो तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए ही वीडियो अपलोड करते हैं, आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और कुछ भी जानना हो तो कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों का हेल्प करने का। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।